अरे आप लोग आ गए, मेरा चाय पानी का सीन चल रहा था, प्रोड्यूसर साहब ने कहा लेट हो रहे हैं, तो मैंने कहा शो शुरू कर देते हैं, घर वाली बात है, एक ही बात है, तो welcome करते हैं ना आपको। Had Kardi with Momin Saqib. Thank you, thank you, thank you, thank you. आप लोगों का शुक्रिया जो घर पे मुझे देख रहे हैं, आप सब जो यहां पे मेरे साथ हैं, ये आप सबकी मोहब्बत है जिसकी वजह से ये शो चल रहा है। लेकिन आप सब हैं कितने प्यारे। मेरे इस भाई को देखो, मां सदके जाऊं, क्या लग रहा है मेरा भाई, गले में चेने, कानों में बाली, कहीं चाल निराली, कहीं आंखें सुरमे वाली, क्या शशके हैं आपके मेरे भाई। अरे नहीं नहीं, अरे ताली नहीं, ताली नहीं, दुआ चाहिए, दुआ। फैशन, ये फैशन भी क्या चीज़ है, सब्जेक्टिव है, किसी का सही नहीं, किसी का गलत नहीं। लेकिन मुझे याद है वो पुराने वक्त जब बंदा बाइक से गिर जाता था, पैंट फट जाती थी, घबरा घबरा कर घर जा रहा होता था, छुपाते छुपाते। ਹੁਣ ਤੇ ਅਸੀਂ ਪੈਂਟ ਹੀ ਉਹੀ ਪਾਨੇ ਆਂ ਜਿਹੜੀ ਫਟੀ ਹੋਈ ਹੋਏ, ठीक है कि नहीं? पहले के वक्त क्या थे, पैंट सिलवाते थे तो एक्स्ट्रा पॉकेट लगवाते थे, अब तो पॉकेट रिमूव करवा दिया, सिर्फ निशानी रह गई है। लेकिन ये फैशन नहीं, ये महंगाई की वजह तो होया। लेडीज का फैशन तो उस टाइम फ्लॉप हो जाता है जब सेम डिजाइन का सूट किसी और ने पहना हो। फिर बददुआओं का मुस्तहिक वो दुकानदार होता है जिसने ये कहकर बेचा होता है कि बाजी पूरी मार्केट में मैं बता रहा हूं इसके अलावा कोई सूट नहीं है, लेकिन भाई वो सूट तो 500 और औरतों ने पहना होता है। ऐसे मत किया करो। लेडीज का फैशन तो ड्रामों के साथ भी इस तरह हवा की तरह बदलता है। किसी सीन में अगर फवाद खान ने माहिरा को काले जोड़े में खूबसूरत कह दिया तो मेरे शादीशुदा भाइयों की तो शामत आ गई, अगले दिन काला जोड़ा घर आएगा या फिर मेरा भाई। पैदा तो हम कपड़ों के बगैर हुए थे, लेकिन दुनिया में आते ही हमें फैशन में लपेट दिया गया है। लड़का हो तो नीले रंग का कंबल, लड़की हो तो पिंक। है क्या fashion? The art of expressing your sense of beauty through clothes. Subjective है, ना किसी का सही ना किसी का गलत। लेकिन उधर Met Gala, fashion weeks, award shows पे लोगों ने तो अन्नी मचा दिया। हो क्या रहा है, आए आपको दिखाते हैं। लगाएं जी लगाएं। है मैंने किसी अस्पताल की फुटेज का नहीं कहा। ऐ ते जिदो तुसी बाहर निकलो ते अवाम दा तुसी उधार देना होए, बल्कि हमारे लड़के वन व्हीलिंग करने के बाद जब गुब्बारे बनाने वाला डिजाइनर बन जाए, नहीं, या फिर आपके पास एलपीजी सेव करने के लिए सिलेंडर के पैसे दो, या फिर जब ट्यूब के बगैर आपको नहर में नहाना हो।
लेकिन ठीक है यार, वो खुश है ना, वो तुम्हें तकलीफ तो नहीं दे रहा ना, तो उसको करने दो। सब्जेक्टिव है, फैशन सब्जेक्टिव है। आगे दिखाएं, ये ये है सोशल डिस्टेंसिंग वाला, ये कोरोना के टाइमों का जोड़ा है, तो कोई मेरे करीब ना आए। या फिर जब मुझे अपने आप से बहुत प्यार है और मैं सिर्फ अपने आप से ही प्यार करती हूँ, कोई मेरे करीब ना आए। जब आपके दोस्त हर वक्त आपसे आपके कपड़े मांग रहे हैं और आपके सारे कपड़े मैं ही लेके फिरूंगा। जब आपका ज्यादा टाइम लंडे में गुजरे है, जब आपको सर्दी बहुत ज्यादा लगे। हंसी मजाक तो चलता रहेगा, लेकिन अपने आज के गेस्ट को बुलाना चाहूंगा। 1999 में इन्होंने अपना डेब्यू किया। आप क्या, आपके बड़े भी इनको बचपन से खेलता देखते आ रहे हैं। तेरह हजार से ज्यादा इनके रन्स हैं इन ऑल फॉर्मेट्स, और अब क्रिकेट के अलावा मॉडलिंग की दुनिया में भी इन्होंने कदम रख दिया है। मॉडलिंग, होस्टिंग, एक्टिंग और पता नहीं आगे क्या क्या करेंगे। सुनेंगे इनकी जुबानी, इनकी जिंदगी की कहानी। आए बुलाना चाहूंगा आप लोगों की भरपूर तालियों में shoaib malik। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं? शोएब भाई, सबसे पहले तो thank you so much for coming to the show. हमारे लोग, हमारी टीम पर्सनली बड़ी एक्साइटेड थी क्योंकि आपको पता है क्रिकेट नेशन है हम एक। सबसे पहले बताएं सफर कैसा रहा?
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
सफ़र अच्छा रहा और ये था, भूख बहुत लगी हुई थी तो आपकी टीम ने खाना खिला दिया है, अब नींद आ रही है।
उफ, ऐथे गद्दा लवाओ इनको, हम यहीं पे कलूला भी करवाएंगे। <laughs> ठीक है कि नहीं? ये सबसे पहले तो बताएं, सब बात करते हैं क्रिकेट जर्नी में, क्रिकेट में क्या हुआ, मॉडलिंग के बारे में बताएं, मॉडलिंग एक्सपीरियंस कैसा जा रहा है? अब तो आप माशाल्लाह एक मॉडल भी बन गए हैं, कितना फर्क देखते हैं आप मॉडलिंग में और क्रिकेट में?
कोई भी चीज़ अगर आप करें, कॉन्फिडेंस बहुत ज़रूरी है और कॉन्फिडेंस जो है वो मिलता है जो आपके आसपास के लोग हों। और मुझे जो है मैं थैंकफुल हूँ सबका, जो भी मेरे अराउंड लोग होते हैं या जो भी चीज़ करने जाए, वो चाहे क्रिकेट हो या मॉडलिंग हो या होस्टिंग हो, वो बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलती है। और इस अच्छी चीज़ है बिल्कुल, और इंजॉय करता हूँ।
अच्छी, जो भी अच्छी चीजें बंदा करने जाए,
और मैं करता सिर्फ वही हूँ जो मुझे करना है, जो मेरा दिल कहता है, जिस चीज़ में मुझे मज़ा आता है मैं वो करता हूँ, मैं उससे हट के नहीं हूँ।
लेकिन जिसमें मजा आता है वो कर देते हैं आप, करते रहे।
कर देना चाहिए।
सुन लो, ये यूथ के लिए मैसेज है, जिस चीज में मजा है वो कर देना चाहिए। हमने एक स्टोरी सुनी है कि एक वक्त था कि उमर अकमल से भाभी इरिटेट हो गई थी कि कोई मैच रैकेट उन्होंने भाभी से मांग लिया था।
हाँ बिल्कुल मांग लिया था।
वो क्या स्टोरी थी?
वो स्टोरी ये थी कि हम लोग थे श्रीलंका में और उमर कभी भी नहीं मिला था वाइफ से।
अच्छा।
और मेरा जो रूम था होटल, जैसे हमारा फ्लोर आता था ऊपर आते फर्स्ट रूम हमारा था।
ठीक है,
तो मैं आया, मैं जल्दी से कमरे में चला गया। तो मैं जैसे ही एंटर हुआ रूम में, बंद हुआ तो नॉक होना शुरू हुआ। तो <laughs> मैंने कहा कोई नहीं, रहने दो, नहीं खोलना दरवाज़ा।
आपको आइडिया था कि उमर अकमल होगा?
हाँ मुझे लग रहा था क्योंकि वो तेज़ी से मेरे पीछे आ रहा था।
यार उमर भाई ताड़ी मेहरबानी।
उसने नहीं नहीं है वो हीरा आदमी, है वो हीरा आदमी, लेकिन यह है कि श्रीलंका में बहुत गर्मी होती है।
हाँ हीरो भी है, हीरे के अलावा हीरो भी हैं उनको, वो टिकटॉक हीरो हैं।
हीरो नो डाउट, नो डाउट, नहीं नहीं वो वो हीरो है, वो जैसा बैट्समैन है हीरो है वो, उसने मैचेस जितवाए हैं और हमें हम सबको उसकी इज्जत करनी चाहिए और जो उसकी पर्सनल चीज़ें हैं वो उसी की हद तक रहनी चाहिए, लेकिन हमें जज नहीं करना चाहिए, हमारा कोई काम नहीं है किसी को भी जज करना।
मैं बिल्कुल ऑफ कोर्स we love him, बिल्कुल सवाल ही पैदा नहीं होता।
खैर ये फनी स्टोरी है, हाँ हम उस पर फोकस करते हैं।
हमारा तो अभी स्टोरी से ताल्लुक है, इस पे फोकस करते हैं
हाँ तो मैंने कहा नहीं खोलना रूम, तो उसने कहा, पूछा क्यों, मैंने कहा नहीं बस मैं बाद में बताऊँ। उसने खैर खोल दिया दरवाज़ा। अब उमर साहब आ गए अंदर। अब उमर साहब जो है इतना मैं नहीं चाह रहा था कि वो रूम में आए
जितना वो चाह रहे थे।
जितना वाइफ ने ये सोचना शुरू कर दिया। थोड़े दस मिनट के बाद जो है ना वाइफ ने कहा कि यार मतलब क्या है ये, वो मुझे यूं इशारे कराएगा। मैंने कहा नहीं अब भुगतो। उसके बाद उसने एक रैकेट जो है वो उसने निकाला है बैग में से, और जो रैकेट उसने निकाला था ना वो मैच रैकेट था, क्योंकि हम उनका क्या होता है कि स्ट्रिंग्स चेंज होते हैं, रैकेट उनका सेम होता है, अगर हमारा बैट टूट गया तो चेंज हो जाता है।
ऑफ कोर्स बिल्कुल
तो उसने बस फिर ज़िद लगा दी कि मुझे यही रैकेट चाहिए, मैंने यही लेके जाना है। और फिर वो वाइफ जो थी वो यही, तुम मतलब ना आंखों में कि इसको रोको, ये वाला नहीं दूसरा ले लो।
समझाओ
मैंने कहा नहीं मैं नहीं, आप दरवाज़ा खोला तो आप it between it's between you two. तो उसने कहा उमर दूसरा ले लो, नहीं यही यही चाहिए।
यही
अब उमर साहब को कौन समझाए,
भाभी को चाहिए था वही रैकेट पकड़ के ना,
नहीं नहीं बस ये था, लेकिन फिर वाइफ ने दे दिया वही रैकेट।
और वो ले भी गए।
हाँ
अच्छा उमर भाई ने कहा मेरा करियर तो ठीक जा रहा है, मैं दूसरा ना खराब करा,
स्ट्रिंग्स थोड़ी चेंज करने आया था, रैकेट लेने आया था वो।
और वो लेके वापस दिया रैकेट उन्होंने कभी।
नहीं अब आगे का मुझे नहीं पता कि रैकेट वापस आया था कि नहीं।
अब उसी रैकेट से मुझे लगता है वो अपना लॉन्ग टेनिस खेल रहे होंगे। बाथ टब की एक स्टोरी बड़ी मशहूर है, इंग्लैंड के बाथ टब की। हमने सुना है कि वो कोई फ्लडिंग हो गई थी फ्लोर पे,
वो मैंने भी सुनी सुनाई है वो, और लेकिन वो बहुत बहुत पुरानी स्टोरी है।
ये रूमर ही है
उस वक्त तो मैं उस वक्त मैं अंडर फिफ्टीन अंडर नाइनटीन ये वाली क्रिकेट खेल रहा था।
लेकिन कोई हकीकत है तो स्टोरी तो है ना,
नाइन्टीज़ वाले जो क्रिकेटर्स हैं, आता तो मैं भी उनमें हूँ, लेकिन अर्ली नाइन्टीज़ वाले जो हैं वो उनको स्टोरी पता है वो वाली।
वो उनको पता, उनसे पूछनी होगी।
हाँ हाँ उनसे पूछे
तो कुछ अगर उनको हमें याद करवानी हो, क्योंकि एज गेस्ट्स वो आ रहे हैं, तो कोई हिंट्स दे दें। अगर हमने उनसे पूछनी हो तो क्या हम उनको कोई हिंट्स क्या दें?
आप ये बस उनको कह सकते हैं दो भाई टूर पे गए थे और उनको नहाने वाला जो था वो समझ नहीं आ रही थी, हाँ नहाना किस तरह है, तो उन्होंने टब भरा और टब के बाहर बैठ के नहाया।
ठीक है कि नहाना किस तरह है।
तो मतलब
अच्छा, अब आप लोग हमारे पास कल भी सकलैन भाई आए हुए थे, तो वो यही बता रहे थे कि, और आपने भी, भी बात की कि फैमिली से ज़्यादा टाइम आपका क्रिकेटर्स के साथ गुजरता है, तो एक इतना बॉन्ड दोस्ती का। और हमने तो सुना ये कि अर्ली 2000 की जो टीम थी तो प्रैंक्स ही आप एक दूसरे पे इतने करते थे, अब वाले तो रिस्ट्रिक्शंस भी बढ़ी हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस भी बढ़े हैं, तो अक्सर हम वहाब भाई या कोई आपस में आप लोगों के देख रहे होते हैं तो ये ये क्यों कहते हैं कि शोएब भाई टीम की पुप्पो है,
शोएब भाई,
पुप्पो है टीम की? ये रूमर्स बड़े सुनने को हम सोशल मीडिया पे देखते हैं।
शोएब एक नहीं है, और भी हैं, तो वो आपने पूरा नाम पूछना था उनसे, कौन सा वाला था।
अच्छा अच्छा, लो जी आज क्लैरिटी हो गई। शोएब मलिक साहब ने कहा है कि वो दूसरे शोएब की बात हो रही थी।
ये तो आपने अपने पास से बना ली।
पॉलिटिक्स के बारे में क्या ख्याल है आपका?
कौन सी पॉलिटिक्स?
ये जो सियासी मुल्क मुल्क की पॉलिटिक्स होती है ओवरऑल, करंट सिचुएशन पे नहीं पूछ रहा।
देखें, अगर मेरा नॉलेज होता इसके बारे में मैं आपको ज़रूर बताता, लेकिन एक चीज़ ज़रूर बोलूँगा कि आ, हम सबको अगर हमारा मकसद सिर्फ पाकिस्तान हो तो हर चीज़ सही हो सकती है।
बिल्कुल, वेरी नाइस, वेरी नाइस, तालियां।
बस यही इतना बोलूँगा, इसके आगे कुछ नहीं।
आपने 2009 में आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में इंडिया के खिलाफ 128 बनाया और हम वो मैच भी जीते। तो इंडिया के खिलाफ स्कोर करने का तो एक अलग ही मज़ा होता होगा। और हमने ये भी सोशल मीडिया पे सुना है कि जब इंडिया के खिलाफ खेल रहे हैं तो आपको जीजू जीजू भी कहते हैं, तो how is that feeling now? अब आप and towards the end you are like just indifferent towards it या?
देखिए, इंडिया के अगेंस्ट कोई भी परफॉर्म करे तो वो वैसे ही स्टार से सुपरस्टार बन जाता है।
ट्रू,
और ये सिर्फ हमारे लिए नहीं है, पाकिस्तानी क्रिकेटर्स के लिए, ये इंडियन क्रिकेटर्स के लिए भी है।
बिल्कुल,
और क्योंकि इन्वॉल्वमेंट ऐसी हो जाती है सिर्फ पाकिस्तान और इंडिया के लोगों की नहीं, ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है सबसे ज़्यादा मोस्ट वॉच्ड गेम ही ये है, Pakistan India का मैच जो है।
Pakistan India.
तो इसमें यह है कि अगर आप वैसे आपको चाहिए चालीस पचास मैचेस चाहिए परफॉर्मेंसेस करने के लिए टू बिकम अ सुपरस्टार, लेकिन इंडिया के अगेंस्ट अगर आप एक सीरीज़ में आपकी अच्छी परफॉर्मेंस हो जाए कंसिस्टेंटली तो आप you become a superstar. तो
How was that feeling 2009 वाली? क्या याद है आपको वो मोमेंट याद है?
टू टू बिल, बिल्कुल याद है। और उसमें ये भी था कि वो काइंड ऑफ मुझे मैसेज मिला था कि वो मेरा लास्ट मैच है, अगर इसमें कुछ नहीं हुआ तो फिर बाय बाय होगा।
ओ,
तो ये था कि उसमें अल्लाह ने ऐसी परफॉर्मेंस ऐसी परफॉर्मेंस हो गई कि मैच जीत गए।
तो अल्लाह ने तो इतनी इज्जत दे दी उसमें।
अच्छा देखिए, परफॉर्मेंस करना और उसके उसके ऊपर आप मैच जीत जाएं तो उससे अच्छी फीलिंग्स नहीं है।
उससे अच्छी फीलिंग नहीं है। आप अगर इंडिविजुअली परफॉर्म करते हैं तो सेटिस्फैक्शन आपको ज़रूर मिलता है, लेकिन वो जो होता है ना, जैसे आपने खाना खाया मनपसंद का, उसके बाद डिज़र्ट आपने खाना है और वो अगर आ गया आपकी मनपसंद का तो वो सोने पे सुहागा कर देता।
वाह,
तो इसीलिए आपकी परफॉर्मेंस और टीम जीत जाए तो बस उसके आगे कुछ नहीं है।
बहुत बड़ी बात की है, क्योंकि अक्सर हम देखते हैं हमारे क्रिकेट फैंस सोशल मीडिया पे बड़ा बड़ी एक मुहिम अक्सर चल रही होती है कि कुछ प्लेयर्स अपने लिए खेलते हैं, टीम के लिए नहीं खेलते। तो I think ये मैसेज कि मेरा इंडिविजुअल परफॉर्म करना तो एक तरफ, लेकिन टीम का जीतना, that is what matters. तो I think this this is a very important message.
ए, एक और चीज़ भी मैं यहाँ पे ऐड करता चलूँ, वो ये है कि अपना सोचते हैं लेकिन अपना आप क्या करना चाहते हैं लाइफ में उसके बारे में सोचें। लेकिन जब आप कोई टीम गेम खेल रहे हो फिर उस वक्त ये नहीं सोचें कि मैं इस नंबर पे जाना जाऊंगा, मैं इस जगह बॉलिंग करूंगा, मैं इस जगह फील्डिंग करूंगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। वो ये होना चाहिए कि जहाँ पे मुझे कह दिया गया है मैं बस रेडी हूँ उस चीज़ के लिए।
वाह, वेरी राइट।
तो ये होना चाहिए, टीम गेम में ये होना चाहिए।
तो इंडियन टीम के अंदर किस प्लेयर के साथ ज़्यादा दोस्ती आपकी रही है, जिनके साथ ज़रा हंसी मजाक और एक याराना जो होता है सिलसिला?
हंसी मजाक और दोस्ती बहुत ज़्यादा रही है उसमें सहवाग हैं और युवराज सिंह हैं, उससे गौतम गंभीर भी हैं, क्योंकि मैं दिल्ली डेयरडेविल्स, उनमें हरभजन और युवराज सिंह बहुत जो हैं वो मजाकिया हैं, हाँ शरारती हैं।
अच्छा, और सबसे ज़्यादा इनमें से मजाकिया कौन है? शरारती।
धोनी से दोस्ती है, विराट तो हमारे बाद के बैच का है लेकिन बहुत अच्छा लड़का है, उससे भी बहुत अच्छी दोस्ती है जब भी मुलाकात हो। बल्कि अब के जो प्लेयर्स हैं सबसे आ, मतलब है, जैसे पाकिस्तान टीम में 99 का मेरा डेब्यू है और जो 90s वाले थे उनके साथ भी जो है दोस्ती है।
बिल्कुल,
उसके बाद भी जब जब खेलते आ रहे हैं तो
आप अक्रॉस ऑल जनरेशन, आप किसी के दादा के साथ भी बैठ जाएंगे, दोस्ती होगी, वालिद साहब के साथ भी और लड़के की भी।
आपको अक्सर लोग ऐसे मिलते हैं, ग्रे हेयर है उनके भी मेरी तरह, लेकिन वो मुझे कहते हैं हम आपको बचपन से देख रहे हैं। मैंने कहा हाँ जी बिल्कुल यार। <laughs>
तो कोई युवराज की या हरभजन सिंह की कोई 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 स्टोरी कोई आपको याद हो?
वो ऐसी हैं, वो बताने वाली नहीं है। <laughs>
तो ऑन ग्राउंड राइवलरी थी किसी के साथ आपकी इंडियन टीम में? ऑन ग्राउंड, ऑफ ग्राउंड तो हो सकता है दोस्ती भी हो उस बंदे के साथ।
हाँ बहुत ज़्यादा हो जाता था हीट ऑफ the moment. देखिए कोई भी नहीं चाहता, जब आप अपनी कंट्री से खेल रहे हैं तो आप ज़ाहिर बात है आप अच्छा करना चाहते हैं, आप अपने टीम को जितवाना चाहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
तो बहुत दफ़ा ऐसा हुआ कि गुस्सा आया, बहुत सारी आर्ग्यूमेंट्स हुए, लेकिन रिस्पेक्ट एलिमेंट नहीं गया आ, मेरे केस में ऐसा नहीं हुआ और ना मैंने किसी के साथ ऐसा कुछ किया।
बिल्कुल।
हाँ बस एक दफ़ा टीनो बेस्ट के साथ हो गया था, हाँ वेस्ट इंडीज़ में, लेकिन आ, वो उसने मतलब सारी लिमिटेशंस जो थी वो क्रॉस कर दी थी।
अच्छा। अच्छा,
फिर अब कुछ नहीं बचा था मेरे पास, फिर मेरा रिएक्शन ऐसा ना,
क्या क्या वाकया क्या था ये वैसे?
मतलब ये था कि वो ही वॉज नोन फॉर मतलब using bad words.
Okay okay.
लेकिन वो ये है कि उनको भी रियलाइजेशन हो गई होगी कि नहीं यार, खेलने खेलने के टाइम पे हो जाता है, और पेस बॉलर हो जनरेटिंग 140 प्लस कंसिस्टेंटली तो वो आ जाता है एग्रेशन। लेकिन ये है कि बस uh, इतना मैं आपको बताऊं कि उनको वीक टेन डेज़ के लिए घर भेज दिया गया था पनिशमेंट के तौर पे, और मुझे पाँच हज़ार डॉलर फ़ाइन हुए। अब आप अंदाज़ा लगा लें कि किस टाइप की चीज़ें हुई होंगी।
पाँच हजार डॉलर उनको दस दिन का एग्जाइल हो गया था।
जी, उनको घर भेज दिया था।
लेकिन डॉलर कम था उस वक्त, शुक्र करें आज नहीं हुआ जो डॉलर के हालात चल रहे हैं। वेरी गुड।
हाँ, अगर सोचें, लेकिन अगर वो ना फ़ाइन हुआ होता तो होते तो मेरे पास ना, आज बढ़ गए होते।
हाँ ये भी। आपका उठना बैठना इतने डिफरेंट किस्म के इन्वायरमेंट्स में है, you know, with in the cricket world, sportsman, फिर एक्टर्स के साथ भी आपकी दोस्ती है, तो ससुराल जब जाते हैं तो वहाँ पे कैसा एक उठना बैठना किस तरह का है उधर, जब अपना इन लॉज के अंदर?
वहाँ पे भी ऐसे ही है, दोस्तियाँ हैं, बॉलीवुड में भी हैं, और जो वाइफ का सर्कल है उसमें भी हैं दोस्ती हैं।
अच्छा। बिल्कुल
और ये है कि मैंने जो कुछ भी सीखा इसी तरह ही सीखा, ट्रैवलिंग से सीखा, और जब डिफरेंट गैदरिंग्स में आप बैठते हैं वहाँ से आप पिक करते हैं चीज़ों को, आप देखते हैं और अपने आप को ढालते हैं कि दूसरे जो लोग हैं वो किस टॉपिक पे प्रेफर करते हैं बात करना।
बिल्कुल।
तो आप ये है कि थोड़ी थोड़ा टाइम आप खामोश रहें तो आपको वैसे ही समझ आ जाती है कि यार किस तरफ की जो है किस टॉपिक पे चीज़ें चल रही हैं, आया आपके पास वो नॉलेज है कि नहीं, आया आपको अपनी इनपुट देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए।
ऐसे बिल्कुल।
तो इसी तरह ही सारी चीज़ें सीखी। और
इसी बात पे मैं कहता हूँ सवालों का सिलसिला ही रोक देते हैं। हमारे इस शो में गेम सेगमेंट भी है, और क्योंकि आपकी कितनी डाइवर्स पर्सनैलिटी है, जहाँ पे ऑफ कोर्स आप आई थिंक मॉडलिंग के अलावा एक्टिंग की दुनिया में, होस्टिंग में भी है, तो हमारा एक सेगमेंट है लिप सिंक बैटल, जहाँ पे हम अपने गेस्ट को ये नहीं कहते कि वो गाना गाए। जब भी आप अकेले होते होंगे, दोस्तों के साथ होते होंगे, कोई गाना चलता होगा तो आप गुनगुनाते होंगे, आप इंजॉय करते होंगे, लिप सिंक करते हो। तो यहाँ पे आज हमने आपके साथ लिप सिंक करना है। एक पहले मैं करके दिखाऊंगा आपको, फिर आपने, ताकि हमारी ऑडियंस को पता चले कि भाई शोएब भाई भी अपने टाइम पे, you know, he lives in the moment, he has a good time.
ठीक है,
लगाएं जी लिप सिंक बैटल का इधर करें जी। Welcome back ladies and gentleman. Shoaib भाई के साथ तो सिर्फ आ, मतलब कैमरे के सामने ही नहीं, कैमरे के पीछे भी इतनी मजे की बातें हो रही हैं कि मैं बता नहीं सकता कितनी जॉली पर्सनैलिटी है। आए इनसे सवालों का सिलसिला आगे लेकर चलते हैं।
शोएब भाई 2017 चैंपियंस ट्रॉफी में पहले मैच के बाद हमारे पाकिस्तानी प्लेयर्स का मोराल बड़ा डाउन हो गया, लेकिन फिर टीम ने पूरा हमारी कम बैक किया और बड़े प्लेयर्स ने कहा कि जी आपका बड़ा हाथ था टीम को अपलिफ्ट करने में। तो ये किस तरह, how did you bounce back, वो करेज, वो किस तरह एक आपके अंदर वो मोटिवेशन आई टीम को अपलिफ्ट करने की?
हमारे ना यहाँ पे कल्चर है पाकिस्तान में, बहुत अनफॉर्चुनेट है, और वो ये है कि जब हम पे फेलियर आता है तो हम लोग क्या होता है, हम ज़ीरो पे चले जाते हैं।
हम्म
अगर हम दस पे हैं तो हम दस से सीधा ज़ीरो पे जाते हैं। फेलियर जो है उसका ये मकसद नहीं है कि आप दस से सीधा ज़ीरो पे चले जाएं। अगर फेलियर आया तो वो एक दो वजूहात की वजह से आता है, तो आप दस से ज़ीरो पे नहीं आते हैं, आप दस से आठ पे या सात पे खड़े हो जाएंगे। लेकिन उसको सात से दस पे वापस कैसे जाना वो इजी है जाना, लेकिन ज़ीरो से दस पे जाना वो फिर आपको स्क्रैच से आप शुरू कर रहे हैं। तो वो यही हुआ कि हम हम लोग बिल्कुल डाउन थे एज अ टीम जब हम लोग फर्स्ट वाला मैच इंडिया से हारे थे, और उसके बाद यही एक ही चीज़ जो है वो मैंने कोशिश की थी करने की। सबसे पहले मैंने अपनी गैरत जगाई थी और फिर मैंने टीम वालों की जगाई थी।
पहले आपने कहा उठे उठे, what did you do उनको पंप करने के लिए?
उनको एक ही चीज़ के जो आप लोगों को आता है उसको करने की कोशिश करो। कंट्रोल जो आप जिस चीज़ को कंट्रोल कर सकते हो उसे कंट्रोल करो। जिस चीज़ को अगर मैं कंट्रोल ही नहीं कर सकता, मैं उसे कंट्रोल करने जाऊंगा तो मैं अपना काम कब करूंगा, मैं अपना हंड्रेड परसेंट कैसे दे पाऊंगा उस चीज़ पे।
बिल्कुल,
तो सिर्फ वो कुछ बातें ऐसी थी। हाँ, आ, थोड़ा ये था कि दोस्तियाँ भी हैं यहाँ पे शोबीज़ में, तो थोड़ा हल्की फुल्की एक्टिंग भी ऐड की थी मैंने।
ऑफ कोर्स।
<laughs> आ, लेकिन ये था कि वो बड़े दिल से निकले थे अल्फाज। ये तो
मोहब्बतें मूवी के अमिताभ बच्चन बन गए आप, गुरुकुल, फुल मोटिवेशन।
नहीं नहीं नहीं, मैं आप वाली जगह नहीं लूँगा।
देखिए
अभी हमारा एक बहुत टैलेंटेड बच्चा, हम लोग सेम टीम में बांग्लादेश प्रीमियर लीग में खेल रहे थे, तो उसको अपॉर्चुनिटी मिली, उसकी फर्स्ट एवर लीग थी आ, पाकिस्तान से बाहर, तो उसको अपॉर्चुनिटी मिली। वो पिच बहुत टफ था, उस पर आपको आ, मतलब थोड़ा टाइम लेके खेलना था, लेकिन उसका गेम ऐसा था कि वो स्ट्रोक्स खेलता था, वो आउट हो गया।
अच्छा,
वो बाहर आया और बिल्कुल उसका रोना बंद नहीं हो रहा था। आ, नाम लेना अच्छी चीज़ नहीं है, लेकिन यह कि उसका रोना बिल्कुल बंद नहीं हो रहा था। तो उसको ये लगा कि मेरा हो गया, मेरा करियर ख़त्म हो गया।
कि ख़त्म,
उसको चुप कराने कराने में I swear पंद्रह मिनट लगे।
आपका भी रोना निकल गया।
जनाजे पे नहीं कहीं गए हुए थे।
तो पंद्रह मिनट लगे उसको चुप कराने में, उसको सिर्फ ये चीज़ समझाने में कि this is not end of the world. तो इसका मतलब है जब जब आउट होगे तब तब इसी तरह का रिएक्शन दोगे, तो जब आपकी गेम जो है वो बदल जाती है। क्योंकि देखें जब आप डाउन होते हैं ना तो सिर्फ नेगेटिव थॉट्स आ रहे होते हैं, इसीलिए आप ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाते हैं। वो एक ऐसा टाइम होता है कि उस टाइम पे आपको या तो कोई उठाने वाला होना चाहिए, या अगर कोई भी नहीं है ना उठाने वाला आपको, तो फिर आप अपने साथ एक ही बात करो, और वो यही होनी चाहिए कि यार नहीं है ना ये मेरा प्रोफेशन, नहीं मिल रहा ना, मैं कोई और काम कर लूँगा यार।
क्या बात है शोएब भाई, आप उठाने में ठीक है, आपने तो बाबर आजम को भी उठा लिया था ना जब वो इंजर हुए थे कि कौन प्लेयर उठा के आप ले गए थे ग्राउंड से,
हाँ, मैनचेस्टर में मैच हो रहा था, बाबर आजम था।
वो बाबर आजम।
वो ये था कि कैच एक निकला तो उसके आ, उसे he had to run backwards, तो उसका एंकल थोड़ा सा ट्विस्ट हो गया।
हाँ,
लेकिन हमारी सिचुएशन बहुत अच्छी चल रही थी, हमारी पोजीशन बहुत अच्छी थी मैच में।
वो
तो कहते हैं अगर पोजीशन अच्छी चल रही हो तो मोमेंटम को चलते रहना चाहिए।
तो आपने कहा
तो अब वो फिजियो ने आना था, फिर दो तीन और लोग आते हैं, उन्होंने उठाना था उसे, तो वो टाइम लग जाना था। मैंने कहा अच्छा चलो since I have this opportunity करते हैं ये।
आप बंदा उठा देते हैं जहां पे जरूरत हो।
लेकिन लेकिन ये है कि ये है कि खुशी भी बहुत हुई, वर्ल्ड क्लास प्लेयर है, बाबर आजम को उठाया है।
वाकई क्या बात। आपको टीम में कभी कोई प्रोवोक करने की कोशिश करते थे, कोई लोग थे कि यार थोड़ा इसको करें, इसको थोड़ा चाबी दें कि ये एक्टिवेट हो, ऐसे होता होता था ऐसा माहौल भी टीम में
कोई देता तो मैं हो जाता, कोई चाबी देता तो मैं कर देता।
हो जाते। दोस्ती प्रोफाइल सेगमेंट की तरफ चलते हैं। कुछ सेलिब्रिटीज, क्रिकेटर्स के नाम हम प्रेजेंट करेंगे और हमने उनकी एक ऑनलाइन दोस्ती प्रोफाइल कंप्लीट करनी है। मेरा नाम बाबर है, पर टीम में मुझे सारे मुझे डैश बुलाते हैं।
बॉबी,
बॉबी, एक बॉबी देओल है इधर हमारे बाबर आजम। ग्राउंड में सबसे ज्यादा गुस्सा मुझे तब आता है जब
जब बॉलर्स मार खाते हैं,
जब बॉलर्स मार खाते हैं। ठीक है, वो मतलब फील्डिंग पे इनको गुस्सा चढ़ जाता है हमारे बॉलर्स अगर मार खा रहे हो।
ठीक है, हर लीडर डिफरेंट होता है। कुछ जो है वो ऑन the spot गुस्सा जाहिर कर देते हैं, कुछ ये है कि जब मैच ख़त्म हो जाता है फिर अपने रूम में बुलाते हैं और फिर उनको ठीक करते हैं।
एक चीज जिसके बगैर मैं नहीं रह सकता वो क्या है?
वो ये है स्टिक जिससे थ्रो डाउन्स मिलते हैं।
अच्छा,
हाँ जी, बाबर को आप सुबह हो, दोपहर हो, शाम हो, रात में सोते हुए उसे उठा लें, उसे बोले कि स्टिक से प्रैक्टिस करनी है, जंप मार के उठेगा वो।
हैं, वेरी नाइस।
हाँ,
ये आप जितने फैंस हैं बाबर आजम के वो ये सुन लें। प्रैक्टिस के मामले में
इसीलिए इसीलिए तो वो देखे कितना कंसिस्टेंट है माशाल्लाह।
बहुत माशाल्लाह माशाल्लाह, और अल्लाह ताला हम दुआ करते हैं कि आगे भी रहें।
इंशाल्लाह।
प्रैक्टिस के मामले में मैं डैश हूं,
प्रैक्टिस के मामले में मैं पागल हूँ प्रैक्टिस के लिए।
पागल लिटरली।
हाँ, प्रैक्टिस के लिए
मतलब क्रेजी, कोई इसमें बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज नहीं है।
क्रेजी। नहीं नहीं है। और ये चीज़ डिफाइन भी करती है उसकी लीडरशिप में और उसकी बैटिंग में। आ, वो यही है कि जब वो बैटिंग कर रहा होता है तो आप उसके फेस पे स्ट्रेस नहीं देखेंगे कि लीडर के नॉर्मली आ जाता है फेस पे कि यार रिजल्ट का उसके दिमाग में आ जाता है कि क्या होगा, तो इसीलिए स्ट्रेस आ जाता है।
वो इतना पार्ट ऑफ his life है। फॉर आई थिंक आपकी बात को अगर मैं आगे लेकर जाऊं, batting for Babar Azam is is like breathing for a normal man. हमें पता ही नहीं होता हम हम सांस ले रहे हैं, इतना हमारा, हम कभी रजिस्टर नहीं होता कि हम सांस ले रहे हैं, इस तरह इस बंदे के लिए बैटिंग है, वो प्रैक्टिस की वजह से।
नॉर्मल में बिल्कुल ऐसे ही है, प्रैक्टिस की वजह से।
क्या बात, क्या
प्रैक्टिस।
क्रिकेट के अलावा मेरा एक ही शौक है और वो है,
शौक थोड़ा चेंज कर लेता हूँ गाड़ियों का।
इनको गाड़ियों का है, आपको भी तो है, आपको भी स्पोर्ट्स कार का काफी शौक है।
हाँ,
कौन सी आपकी फेवरेट कार?
मेरी फेवरेट गाड़ियाँ तो बहुत सारी हैं।
फिर भी सबसे जिसमें सबसे ज्यादा मजा आया हो?
आ, सबसे सबसे ज़्यादा मज़ा मुझे गाड़ी चलाने का आया है मैकलेरन।
मैकलेरन में सबसे ज्यादा मजा आता है।
हाँ, उसमें वो क्योंकि वो आपको कंफर्टेबल भी फील कराती है। वो टिपिकल स्पोर्ट्स कार नहीं है जिसको आपने एक घंटा चलाया आप थक जाते हैं।
थक थक जाए मैकलेरन में बंदा लगा रहे, चलाता रहे।
दूसरी कंपनियों का नाम नहीं लेना, मैकलेरन के आप दुबई से अबू धाबी भी जा सकते हैं उस पर आराम से, और किसी अगर आप गाड़ी पे जाएंगे तो आप थक जाते हैं आधे पौने घंटे के बाद।
क्या
तो मैकलेरन is the one.
वेरी गुड। तो, तो आप आपका इरादा है इधर मंगवाने का मैकलेरन?
पाकिस्तान में दुबई तक ठीक है,
हाँ, दुबई तक ठीक है, ऐसे आंदे आंदे काम ज्यादा हो जाना है।
वैसे भी बहुत लो कार है तो यहाँ कहाँ चलेगी वो।
मैं डैश शेयर करना पसंद नहीं करता।
मैं डैश शेयर करना पसंद नहीं करता।
हाँ,
मैंने नहीं देखा कोई ऐसी चीज़ है कि वो ना पसंद करता हो।
शेयरिंग आदमी है, खाना जो मर्जी आओ मिल बैठ के करें।
शेयरिंग आदमी, हाँ हाँ, शेयरिंग आदमी है वो, बड़े दिल वाला आदमी।
वेरी गुड जी, very good very good. Ushna Shah है हमारी नेक्स्ट। मेरा नाम उशना है पर सारे मुझे डैश बुलाते हैं।
हम तो सारे उसे उशू उशू बुलाते हैं।
उशु, उशु।
हाँ उशू।
मेरी सबसे बड़ी खूबी डैश है।
मैं कॉल करके पूछ लूँ?
पूछे <laughs>
बहुत प्यारी मेरी दोस्त है और Husband भी बहुत प्यारा है और अल्लाह ताला हमेशा खुश रखे दोनों को।
माशा नहीं नहीं, she is a very very nice person. I don't know उनके हस्बैंड क्या करते हैं।
गोल्फर हैं जी, गोल्फर हैं।
अच्छा, आपको शौक है गोल्फ खेलने का?
गोल्फ उन्होंने मुझे बोला है कि खेलते हैं साथ में, लेकिन वो जो है ना मुझे गोल्फ थोड़ी इसलिए वो तंग करती है कि उसमें आपने एक शॉट मारा फिर आप वॉक कर रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता आहिस्ता, फिर जा रहे हैं, फिर अगला शॉट मार रहे हैं। नहीं, मुझे मुझे वो वाले गेम्स पसंद है जो मतलब जो इंटेंसिटी वाले, जल्दी जल्दी मतलब चीज़ें हो रही हैं, जल्दी जल्दी गेम खेलने का।
इधर छक्का मारा किसी छोटे को बोला जा बॉल ले आ। जल्दी जल्दी करने का शौक है आपको? मुझसे कभी डैश की उम्मीद ना रखना।
आप उम्मीद रख सकते हैं, दोस्तों के दोस्त हैं।
वेरी नाइस, क्या बात है भाई, यारों का यार होना भी बड़ी बात है आजकल के ज़माने में जब कोई किसी का नहीं है। तीन अल्फाज जो मेरी शख्सियत बयान करते हैं।
तीन अल्फाज, ऑनेस्टी और कमिटमेंट टुवर्ड्स वर्क
माशाल्लाह,
और I think she is on time.
Punctual भी बहुत है
हाँ, पंचुअल हैं।
जी। Welcome back, welcome back. कैसे हैं आप सब? अगले सेगमेंट की तरफ चलते हैं जिसका नाम है तोले बगैर बोलो। कुछ सवाल पूछेंगे, आपने इन पे हमें अपने थॉट्स देने हैं या चूज करना है। टी ट्वेंटी या ओडीआई?
अभी तो सिर्फ टी ट्वेंटी,
टी ट्वेंटी, ठीक। अगर आज से दस साल पहले ये सवाल पूछता तब तब ODI, any day you would prefer ODI over.
ओडीआईज। हाँ, Yes, ओडीआईज।
ठीक है। मैंने यूनुस खान से ज्यादा बेहतर कैप्टनसी की, क्यों?
नहीं, दूसरे को बड़ा बनाना चाहिए।
आए फ्यूचर में अगर मौका मिला तो पाकिस्तानी टीम को कोच जरूर करूंगा।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
बिल्कुल नहीं। इसकी क्या वजह?
मेरा टेम्परामेंट नहीं है कोचिंग वाला, और आ, आ, मैं हमेशा वो करता हूँ जो मेरा दिल कहे, और मेरा दिल इस चीज़ पे सोचने की तरफ भी नहीं आता है।
नहीं, सोच भी नहीं रहे, ख्वाब में भी आ जाए तो आप कहते हैं
देखिए, मुझे नहीं पता कल को मेरे लिए अल्लाह ताला ने क्या लिखा है।
हाँ,
आ, आपकी सोच भी चेंज होती है टाइम के साथ, हर चीज़ होती है, लेकिन अगर अभी मुझसे आप पूछेंगे तो not even one percent.
ऑफ कोर्स इंसान भी चेंज होता है। Late night long drives या फिर घर पे ही मूवी?
डिपेंड करता है किस मूड में हो।
और लेट नाइट ड्राइव किसके साथ हो रही है?
लेट नाइट ड्राइव अकेले होनी चाहिए, क्योंकि लेट नाइट में ट्रैफिक नहीं होता है और उस वक्त स्पोर्ट्स कार चलाने का मज़ा आता है। फोकस नहीं जाना चाहिए कहीं और, गाड़ी पे रहना चाहिए।
मैं कभी होटल से स्नीकी मार कर बाहर पार्टी करने नहीं गया।
um, नहीं, बता के गया हूँ। मेरे लिए Party वो है जहाँ पे आप लोग बैठे हुए हैं और गपशप हो रही है, ठीक है, मेरे लिए वो पार्टी, मेरे लिए वो पार्टी नहीं आप क्लब गए हैं, ठीक है, आप वहाँ पे नाच रहे हैं, वो नहीं है मेरे लिए पार्टी।
I believe in party. वाह वाह वाह, हाँ
मेरे लिए ये है कि आप गए हैं और वहाँ जाके आपने गपशप लगाई है, आपने म्यूज़िक सुना है, ये है मेरे लिए पार्टी।
वाह, साथ आपके दोस्त बैठे हैं। भाई जितना मजा अच्छे दोस्तों के साथ अच्छी गप लगाने का आता है वो किसी चीज में नहीं है।
मुझे आ, क्लब गए हुए बहुत अरसा हो गया, इसलिए मुझे पता नहीं।
आपके टाइम पे क्लब कैसे थे, नाइट क्लब?
आ, उस वक्त अच्छे थे।
<laughs> और अच्छे का मतलब
अच्छे का ये है कि आप फिर भी गपशप लगा सकते थे दोस्तों के साथ।
फिर भी आप नाइट क्लब में गप
एजेंडा देखें, एजेंडा यही होता है कि आप गप लगाने गए हो, किसी से नहीं जो आपके साथ गए हैं।
किसी से अच्छी गप लग जाए बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। मैं अपने बेटे को कभी क्रिकेटर बनने के लिए फोर्स नहीं करूंगा, बिल्कुल भी नहीं।
बिल्कुल नहीं करूंगा, ना कि सिर्फ क्रिकेटर बनने के लिए, मैं उसे किसी चीज़ के लिए फोर्स नहीं करूंगा। हाँ, आ, कुरान हिफ्ज़ कराना मेरी ख्वाहिश है, ठीक है, मैं ये चाहता हूँ।
अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह
और उसके आगे ये है कि पढ़े वो और सबकी इज़्ज़त करे, बस ये चीज़ें मैं उससे चाहता हूँ।
माशाल्लाह,
उसके अलावा उसको लाइफ में क्या करना है, क्या बनना है, वो उसके ऊपर है और अल्लाह ताला जो उसको बनाए।
वो सब वो सब उसके। तो शोएब भाई, इतनी ऑनेस्ट एक फ्रैंक कॉन्वर्सेशन आपके साथ हो रही है, which I am loving absolutely. मैं पूछना चाहूँगा, लोग भी पूछना चाह रहे हैं, जब टी ट्वेंटी स्क्वाड से आपको ड्रॉप किया गया तो लोगों ने बाबर आजम को बहुत क्रिटिसाइज किया, इस पर आपका क्या ख्याल था?
देखें, अगर मैं बाबर को इस उस पे जज करूँगा कि यार मैं ड्रॉप हुआ इसकी वजह से, तो जो हमारा रिलेशनशिप था, है या रहेगा, वो डिस्ट्रॉय हो जाना चाहिए।
हम्म
मैं अब उससे बहुत आगे आ चुका हूँ। मैंने लाइफ में बहुत सारी चीज़ें अल्लाह ने मुझे दिखाई हैं और मैं किस किसी को भी जज करूँ एक उस बेस पे, वो मैं ऐसा हूँ नहीं। और आ, मेरे ख्याल में
ये तो आपका बड़ापन है, लेकिन आपको लगता है कि that was one of the reasons
आ, नहीं, मुझे नहीं लगता। और मैं ऐसा इंसान भी नहीं हूँ कि मैं चीज़ों को खुरेदूँ, जानूँ और फिर उस पर रिएक्शन दूँ।
कि क्या? ठीक, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक,
मैं बिल्कुल ऐसा नहीं। आप देखें, अगर आपको लाइफ में आगे बढ़ना है तो जितना जल्दी मूव ऑन करना सीख जाएंगे आइडियल है आपके लिए।
उतना ही बेहतर, बिल्कुल ठीक,
जितना आपको पेशेंस की ज़रूरत है, बर्दाश्त करने की ज़रूरत है लाइफ में, उससे उतना ही इम्पोर्टेंट ये भी है आपको कि आपको लाइफ में मूव ऑन करना आना चाहिए।
बिल्कुल ठीक है,
और नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मेरी उससे मेरे छोटे भाइयों की तरह है और कोई मेरी मुझे उससे कोई भी इख्तलाफ नहीं है, मेरी कोई नाराज़गी नहीं है उससे, और मैं हमेशा उसके लिए अच्छा चाहता हूँ।
वेरी गुड। शोएब भाई के बड़ेपन को डेफिनेटली अप्रिशिएट करना चाहिए। शोएब भाई, जब भाभी से आपकी शादी हुई तो एकदम Indian media, Pakistan media, it was news all over. बिल्कुल इनिशियली आफ्टर the marriage आपको एकदम थोड़ा फीलिंग हुआ यार ऐ कुछ ज़्यादा ही नहीं दुनिया गाल करना शुरू हो गई साढ़े बारे, कुछ इस तरह की फीलिंग आई उस वक्त,
देखिए
या आपने एक्सपेक्ट किया था कि ये ऑफ कोर्स वो इतनी बड़ी स्टार वहां पे, आप इतने बड़े स्टार यहाँ?
देखिए जो भी हाइप बनी वो सिर्फ और सिर्फ सानिया मिर्ज़ा की वजह से बनी, और नो डाउट वो सुपर डुपर स्टार हैं, तो शादी को जो सारी हाइप मिली वो सिर्फ सानिया मिर्ज़ा की वजह से।
हम्म गिरा मानी जी आई हुई थी, वो इस बारे में बात करी थी कि मानी बड़े अप्रिशिएटिव होते हैं जब उनको ज़्यादा सक्सेस मिले, तो इस पर of course you are the same, लेकिन बीइंग इन that position जहाँ आपकी वाइफ भी इज़ एक्सट्रीमली सक्सेसफुल, इस पर आपका क्या कहना है और क्या मैसेज है पाकिस्तानी मर्दों के लिए?
देखिए, मैं ख़ुद भी पाकिस्तानी हूँ और मैसेज ये है कि अगर आप किसी को पसंद नहीं करते ना, उसको सक्सेस मिले,
हम्म हम्म
कोशिश ज़रूर करनी चाहिए कि आप खुश हो जाओ।
और अगर कोई आपका अपना उसको सक्सेस मिले तो फिर तो आपके पैर ज़मीन पे नहीं लगने चाहिए। वो चाहे आपकी बहन हो, चाहे आपकी वाइफ हो, चाहे आपकी माँ हो, चाहे आपकी सास हो, इसको इक्वल होना चाहिए, मर्द को नहीं ऊपर होना चाहिए, ये यूँ होना चाहिए और यूँ ही चलना चाहिए। यूँ चलता है तो बहुत अच्छा रहता है।
हवा नहीं गुजरनी चाहिए बीच में से। क्या बात है। गौर करो में हम आज आपसे प्लास्टिक वेस्ट की बात करना चाहते हैं। प्लास्टिक वेस्ट डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज दोनों का मसला है, लेकिन पाकिस्तान में ओवरऑल वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम ही कमज़ोर है, जिसकी वजह से बहुत से माहौलियाती और सेहत के मसाइल पैदा हो रहे हैं। पाकिस्तान दुनिया के लार्जेस्ट प्लास्टिक कंज्यूमर कंट्रीज़ में से एक है। पाकिस्तान में तकरीबन annually 55 billion plastic bags consume किए जाते हैं। पाकिस्तान में हर साल ऑलमोस्ट 20 मिलियन टन्स वेस्ट प्रोड्यूस होता है, जिसमें से 5% प्लास्टिक वेस्ट है and an estimated 90% of plastic waste in the country is not collected. हमारा 65% प्लास्टिक वेस्ट साहिलों पे और आबी निज़ाम में शामिल हो जाता है, जिसमें पानी की बॉटल्स, प्लास्टिक बैग्स और प्लास्टिक पैकेजिंग शामिल है। हुकूमत का प्लास्टिक बैग्स पे पाबंदी लगाने के बावजूद भी इसका इस्तेमाल जारी है। हमने दूसरों पे सवाल उठाने से पहले खुद को ठीक करना है। जी शोएब भाई, आप इस पे कुछ कहना चाहेंगे?
हाँ, मैं एक चीज़ है उस पर ज़रूर बोलना चाहूँगा। प्लास्टिक की जो वेस्टेज है आ, उसको प्लीज़ हमें बेहतर बनाना चाहिए सबको, ताकि हम इस दुनिया को और स्पेशली अपने मुल्क को आ, अच्छा बना सकें और अपने बच्चों को और अपनी ज़िंदगी को जो है सेहतियाबी सेहतियाबी के साथ जो है गुजार सकें। तो रिक्वेस्ट है यार, इसको ज़रा कंट्रोल करें। सबसे पहले मैं करूँगा, फिर उसके बाद आप लोग भी करें। Thank you.
बहुत शुक्रिया, इस बात पर गौर करें। मिलते हैं आपसे अगले एपिसोड में। Thank you.